हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ किचन और घर के लिए बहुत ही अमेजिंग से हैक्स। हमारे घर और किचन के काम हमेशा चलते रहते हैं और ऐसे ही चलती रहेंगी हमारी प्यारी सी टिप्स। तो बढ़ते हैं हमारे आज की वीडियो की तरफ। समर सीज़न में हरे प्याज को आप जो है एक सब्ज़ी के रूप में बनाकर देख सकते हैं। इसमें हम कुछ मटर भी ऐड कर सकते हैं, साथ ही साथ इसमें मशरूम की ये सब्ज़ी के साथ ना इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर हमने ये चीज़ें ले ली हैं। मशरूम को ना आप पहले थोड़ा सा आप सोते ज़रूर कीजिए, इंस्टेड कि आप बाद में इसको जो है पकाने के बाद सोते करेंगे। तो यहाँ पर मैं पहले इसको सोते कर लेती हूँ थोड़े से जो है तेल में, और तेल अगर हल्का सा भी कच्चा हुआ मीन्स कि सरसों का तेल पहले पका हुआ होना चाहिए। उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि जो मशरूम होता है ना उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर लेवल ज़्यादा होता है और अगर आप बाद में उसमें ऐड करेंगे ना तो वो इतना अच्छी सब्ज़ी नहीं बनेगी। बाद में जो है इसको किसी भी सब्ज़ी के साथ आप ऐड कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। हमारे जो कई बार सोफ़े वगैरह पता होते हैं वो बिल्कुल चमकते नहीं हैं, तो हम क्या करते हैं मार्केट से कुछ लेकर आते हैं, एक्सपेंसिव चीज़ें लेकर आते हैं, पर घर में भी आप उसको उतना ही साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा में बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती हैं सफाई की। तो यहाँ पहले अच्छे से आप उसको जो है पूरे सोफ़े पर लगा देंगे जहाँ जहाँ आपको लगता है वहाँ वहाँ पर, और उसके बाद आप इसको थोड़े से सर्फ वाले कपड़े से धोएंगे। धोना नहीं, मतलब अच्छे से जो है निचोड़ कर कपड़ा इसको साफ़ करेंगे, फिर एक साफ़ पानी वाले कपड़े से साफ़ करेंगे। तो मैं ना आपको इसके आफ्टर रिजल्ट्स भी दिखाऊंगी। आपको एक दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है ताकि बेकिंग सोडा एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद ये रहा हमारे पास जो है साफ़ कपड़ा। मैंने जो है नॉर्मल दूसरे सर्फ वाले कपड़े से ऑलरेडी साफ़ कर दिया था, वो शूट नहीं हुआ, बट ये नॉर्मल साफ़ कपड़ा है, मैं उससे साफ़ कर रही हूँ। और फिर जब ये सूखेगा ना तो आपको बहुत ही अमेजिंग से रिजल्ट मिलेंगे। एक से दो बार करेंगे ना तो सोफ़ा बिल्कुल चमकने लग जाएगा, जैसे कि मैं इसके आफ्टर रिज़ल्ट के बारे में दिखाती हूँ। तो ये रहा इसका आफ्टर रिज़ल्ट, इसमें से सारी गंदगी निकल चुकी है। आप भी ट्राई कीजिए।
भी मार्केट से आप सेब वगैरह लेकर आते हैं तो जैसे ही मार्केट से लेकर आएँ तुरंत आप ये हैक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आजकल का जो विंटर सीज़न शुरू हो चुका है इसमें जो है डेंगू मलेरिया ऐसे लक्षण बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो जब भी आप कोई भी वेजिटेबल लेकर आएँ या फिर कोई भी फ्रूट लेकर आएँ, आप सबसे पहले यही कीजिए, उसमें डालिए थोड़ा सा विनेगर, या फिर वेजिटेबल साफ़ करने के लिए अलग से बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं वो भी ले सकते हैं। पर विनेगर सभी के घर में बहुत ईजिली मिल जाता है और कॉस्टली भी नहीं होता, और सिंथेटिक विनेगर है, बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जो है ल्यूक वार्म वाटर, इतना डालेंगे कि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें डूब जाएं, और पाँच से दस मिनट के लिए इसको मैं ऐसे ही छोड़ दीजिए। और विनेगर यहाँ पर मैंने एक गिलास से थोड़ा कम डाला है।
सात मिनट के बाद बहुत अच्छे से हम इसको साफ़ कर लें। तो जो भी वेजिटेबल्स वगैरह होंगे ना, एक बार अच्छे से ना उनके जो छिलके हैं उसके ऊपर से रगड़ कर आप इसको निकाल दीजिए और नॉर्मल वाटर से आप इसको धो सकते हैं। अभी ना आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ, जब हम नॉर्मल वाटर से ही धोते हैं तो उतनी चीज़ें, उतनी गंदगी नहीं निकलती है जितनी विनेगर डालने से निकलती है। और इसमें क्योंकि हमने हल्का गर्म पानी का यूज़ किया था तो आप अभी देखेंगे कि इसमें कितना ज़्यादा गंद निकला है। और ये देखिए बहुत ज़्यादा, अभी तो ना ये कैमरे की लाइटिंग की वजह से या फिर किचन की लाइटिंग की वजह से इतना प्रॉपरली नहीं दिखाई दे रहा होगा, फिर भी।
घर में पड़े हुए कुछ ऐसे बर्तन होते हैं ना जिनका हम यूज़ नहीं करते और कुछ ऐसी चीज़ें जैसे कि लिफ़ाफ़े वगैरह हम उसका यूज़ नहीं करते, तो आज के ये दो हैक्स उसी के लिए हैं। तो मैंने क्या किया, एक जो सिंक में ना हमने छोटी सी कटोरी रख दी क्योंकि हमारी जो सिंक है वो बिल्कुल लॉक्ड नहीं है, मैंने उसमें पानी ऐड कर दिया। पानी बिल्कुल देखिए नहीं जा रहा है और ये जो बिल्कुल बाउल है ना एकदम से फिट हो गई। तो मैं क्या कर रही हूँ कि ताकि मेरे हाथ भी गंदे ना हो, मैं लिफ़ाफ़े के साथ जो है बर्तन को मांज रही हूँ। कई बार क्या होता है ना हाथों में कुछ ना कोई दिक्कत होती है। और सेकंड हमारा जो पानी है ना, पानी की बचत इससे बहुत ज़्यादा होगी। अगर आपके पास कोई सा भी पॉलीथीन है आप ज़रूर उसको चढ़ा सकते हैं। इंस्टीड कि आप जो है ग्लव्स लें, ग्लव्स थोड़े महंगे पड़ते हैं। अगर आप वो नहीं लेना चाहते तो अपने हाथों को बचाने के लिए तो आप जो है लिफ़ाफ़े का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो टिप्स आपको एक साथ बता दी कि आप पानी का यूज़ कम भी कर सकते हैं। अगर आप सिंक में पानी पहले से ही भर कर रख लें तो यहाँ देखिए बहुत सारे बर्तन इस पानी में जो है धुले जाएंगे और आप ना जो है पानी की जो हमारी वेस्टेज है उसको रोक सकते हैं। तो टू इन वन ये हैक था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। और मैं आपको ना इसके साथ भी बताना चाहती हूँ, जैसे कि अब हम बर्तन को मांज देते हैं, काफ़ी सारे बर्तन मांजने के बाद इसको धोएंगे भी, देन उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद ये जो पानी बचेगा ना इसको धोने के बजाय ये पानी का आप यूज़ जो बचे हुए बर्तन है ना, जो गंदे वगैरह होते हैं, उसको धोने के लिए भी करेंगे। मतलब कि पहले जब हम बर्तन धोने से पहले थोड़े से पानी में निकाल लेते हैं, उसके बाद सर्फ वगैरह लगाते हैं ना, तो उसके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हमने ढेर सारे बर्तन इसमें से धो लिए। अब ये पानी को मैं ऐसे नहीं निकालूंगी, जो बाकी के बर्तन हैं ये देखिए बिल्कुल इसमें मैंने साबुन नहीं लगाया है। इन बर्तन को मैं इस पानी में डाल दूंगी और उसके बाद इसमें से जब गंदगी निकल जाएगी तब हम जो है सर्फ लगाकर या फिर जो विम बार या विम लिक्विड जो भी आप लगाते हैं उसको लगाकर ना साइड में रख सकते हैं और उसके बाद जो है पानी को निकाल सकते हैं। तो टू इन वन काम हो जाएंगे आपके और इससे ना आपको बचत भी होगी, फटाफट चीज़ें होती हैं। और यहाँ पर अब मैंने पानी निकाल दिया है। तो बाउल अगर घर में है ना आपके, तो ये तो बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन लगा, क्योंकि सबके घर में हमारी जो है लॉक्ड सिंक नहीं होती है, तो आप ये ट्राई कर सकते हैं।
तरफ। तो सबसे पहला टिप पता है क्या है, हमारे घर में जब भी हम विम बार का यूज़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा गल जाती है और कई बार पानी डला रह जाता है, जिसकी वजह से हम उसका पूरा यूज़ नहीं कर पाते। तो इसके लिए आप ये सोप डिस्पेंसर ले सकते हैं, बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाता है। और इसमें आप डालेंगे विम लिक्विड और यहाँ पर हम विम लिक्विड डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा विम लिक्विड डालना है और आधा इस पर पानी डाल देना है, ताकि इसमें भी हम थोड़ी सी बचत कर सकें, क्योंकि उतना ही मात्रा में ये जो है झाग बनाएगा, बहुत इजीली क्लीन कर देगा सभी बर्तनों को। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने पानी ऐड कर दिया है। तो बस अब हम इस जो है डिस्पेंसर का यूज़ कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें विम बार भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको सिर्फ विम बार से ही बर्तन धोना पसंद है तो आप विम बार की टिकिया डालकर ना इसमें पानी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, जो इसी में सारा जो है विम बार घुल जाएगा और आप उसका बहुत ज़्यादा यूज़ कर पाएंगे। तो घर में अगर आपके ऐसा डिस्पेंसर है तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे बर्तनों को आप बिल्कुल झटपट धो सकते हैं। और इसी के साथ ही ये टू इन वन स्क्रबर जैसा आता है, एक सॉफ्ट वाला और एक हमारा जो स्क्रॉच ब्राइट, ताकि जो बर्तन घिसने वाले होते हैं हम उसको घिस भी सकें। होप आपको ये छोटा सा हैक पसंद आया होगा। अगला हैक पता है क्या है, बच्चों से रिलेटेड है अगला हैक। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा कफ रहती है और उसी के साथ ही सर्दी जुकाम जल्दी रहता है, बलगम की दिक्कत रहती है, तो ये हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस होम रेमेडी बनाने के लिए हमने लिया है थोड़ा सा सरसों का तेल, उसमें डालेंगे अजवाइन और उसी के साथ ही हम डालेंगे इसमें हींग। तो यहाँ पर एक चौथाई चम्मच ही मैंने अजवाइन ली है, एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पर हींग ली है। और अच्छे से ये तेल को हमें जो है काटना है, काटने का मतलब ब्लैक सा कर लेना है। जब आपको ना बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग जाए ना और आपको लगे कि अजवाइन बहुत अच्छे तरीके से जो है अपना जो है कलर भी छोड़ रही है और खुशबू भी छोड़ रही है और उसका कलर भी बहुत ज़्यादा ब्राउन या फिर ब्लैक हो चुका है, तब आप गैस को बंद कर सकते हैं। और ठंडा करने के बाद आप इसको छान लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये तेल है बहुत ही ज़्यादा लाभकारी। तो ये देसी घी की मैं इसमें जो है बाउल में ही इसको पोर कर रही हूँ, ये लगाने के लिए ही मैंने रखा हुआ था। तो इसको अब हम क्या करेंगे, इसको गरम-गरम यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं, जैसे हल्का गुनगुना गरम, जैसे बच्चों को खांसी आ रही है, बलगम जमी हुई है, तो रात को सोने के टाइम या दिन में भी तो उसके जो है आप जो छाती पर इसको लगा सकते हैं, अपने जो अपने पैरों के तलों पर लगा सकते हैं, हाथों के तलियों पर इसको लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
में कुछ ऐसे ताले होते हैं जिनको हमें कई बार ना यूज़ करना पड़ जाता है। तो जैसे कि मेरे पास ये ताला है, वैसे तो न्यू ताले भी है, पर कई बार ऐसा होता है ना नए ताले नहीं मिलते हैं या ख़राब हो चुके होते हैं, तो पुराना पड़ा ऐसा ताला हमारे लिए उस टाइम के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। तो आज मैं एक बहुत ही बढ़िया हैक देने वाली हूँ।
सरसों के तेल वाला हैक मैंने आपके साथ शेयर किया है, पर ये हैक उससे भी बढ़िया हैक है। आपको इसमें क्या करना है, चाबी को गर्म कर लेना है। चाबी जैसे गर्म करने के लिए आप मोमबत्ती का यूज़ भी कर सकते हैं। मुझे एक्चुअली ये हैक शूट करते वक्त मोमबत्ती नहीं मिली, तो मैंने क्या किया, इसको आप गैस के ऊपर भी रख सकते हैं। बस हमें क्या करना है कि सिर्फ जो कीज़ है ना उसी को गर्म करना है और कोई भी इसमें काम नहीं करना। बस कीज़ को थोड़ा सा गर्म कर लेना है और बहुत ही आ, हमें ना ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस इतना गर्म होना चाहिए कि जब हम इसको लॉक में ऐड करें ना तो वो अंदर जाकर लॉक को गर्म कर दे और जो भी उसमें जमी हुई जंग होगी या हल्की सी जो मैल भी कह सकते हैं, ऑयल कह सकते हैं, वो सारा ना वो ऑयल गर्म होकर छूटना शुरू हो जाएगा और बहुत ईजिली जो है लॉक ओपन हो जाएगा। ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा, ये बहुत ही बढ़िया सा हैक मैंने आपके साथ शेयर किया।
होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you.